किसान भाइयों, आपके तरफ अभी गेहूँ का कटाई तो नहीं हुआ होगा, लेकिन सरसों का कटाई हो गया होगा और गेहूँ का कटाई कहीं कहीं चालू हो गया है। लेकिन इसके बाद आप कौन सा फसल लगा सकते हैं जिससे खेत खाली जो है वो उसमें कोई भी एक फसल आ जाए और जिससे ज़्यादा से ज़्यादा मुनाफा आप कमा सके। ऐसे तो देखा जाता है जो ज़्यादा मुनाफा कमाने के लिए किसान भाइयों इसे ज़्यादा कमाना चाहते हैं और जायद में मूंग का फसल ज़रूर लगाना चाहते हैं। ऐसे प्रोटीन की भी कमी हो जाती है और मूंग से मूंग का दाल मिल जाता है जिससे प्रोटीन का बढ़त हो जाता है और किसान भाइयों को 80 से 70 रुपये का मतलब पर केजी के हिसाब से फ़ायदा भी हो जाता है। अस्सी सत्तर रुपये के जी के हिसाब से मूंग बिक जाता है, जो कि बहुत ज़्यादा हो जाता है। और मूंग का आप कोई भी वेराइटी लीजिएगा, वो दो तीन तुराई उसमें ज़रूर होता है। कहीं कहीं देखा जाता है जो मूंग को उखाड़ के और उसे पीट लिया जाता है और कहीं कहीं देखा जाता है जो मूंग को दो तीन तुराई किया जाता है और वो उसमें लेबर कॉस्ट ज़्यादा आता है। लेकिन अगर आप वो सीधे उखाड़ लेते हैं तो बहुत ज़्यादा आपको फ़ायदा होगा। लेकिन मानसून से पहले ये सब हो जाना चाहिए। जैसे ही मानसून आना स्टार्ट होता है तो ये इसमें ज़्यादा से ज़्यादा मुनाफा नहीं हो पाता है। इसलिए मानसून आपके तरफ किस मौसम में आ रहा है ये आप अपना से कैलकुलेट कर लीजिए और अभी से लेके पचहत्तर दिन के अंदर में मानसून नहीं आना चाहिए तो अधिकतर फसल का हार्वेस्टिंग हो जाता है। और इसमें उन्नत की सील किस्म का बात करें तो सम्राट हो गया, विराट हो गया और भी तरह का है, ये सब उन्नतशील किस्म है। आप जो भी किस्म लेना चाहते हैं आप ये एक काम कीजिए, आप अपने नज़दीकी के बी के जाइए, वहाँ उन्नतशील किस्म मिल जाएगा। लेकिन उन्नतशील किस्म में ये दिक्कत रहता है, जो हरा वाला जो रहता है वो थोड़ा कम दामों में बिकता है और देसी किस्म का ये रहता है जो किसान भाई इसे लगाना उतना ज़्यादा प्रेफर करते हैं और उसका मांग भी ज़्यादा रहता है और दाम भी ज़्यादा मिलता है। मतलब देसी किस्म आपके गांव देहात में मतलब जहाँ भी जाइएगा वहाँ कुछ वैरायटी होते हैं जो कि उस एरिया के स्पेसिफिक रहते हैं और सभी किसान भाई उसी से ख़रीदते हैं, एक दूसरे से ट्रांसफ़र होते रहते हैं। तो वो छोटा छोटा दाना मूंग का होता है और वो मूंग बहुत अच्छा होता है और उसमें प्रोटीन कंटेंट ऐसे हाइब्रिड और दोनों एक ही होता है, लेकिन हाइब्रिड का दाना थोड़ा बड़ा होता है, जिससे किसान भाइयों को ज़्यादा से ज़्यादा मतलब वो हो जाता है, ज़्यादा उत्पादन हो जाता है तो किसान भाई खुश हो जाते हैं। लेकिन अगर बात करें तो मूंग का खेती आप पानी का होल्डिंग ज़्यादा हो रहा है तो आप उसमें पानी नहीं दे सकते हैं और पानी का होल्डिंग कम है तो आप ऐसे ही मूंग का खेती करके उसमें पानी पटाना ही होगा। पच्चीस दिन पे एक पानी देना होगा और एक पचास दिन पे। अगर आप उसमें आप कोई भी कीट प्रबंधन करते हैं तो उसमें कोई भी प्रकार का रोगर आपको दे देना होगा, कीटनाशक आपको ज़रूर स्प्रे कर देना होगा। उसमें ये होता है जो कीटनाशक का स्प्रे कीजिएगा तो बहुत सारा कीड़ा भाग जाएगा, जिससे आपको ज़्यादा से ज़्यादा इससे लाभ भी होगा। ऐसे स्प्रे के लिए आप मीराकुलान और रोगर का कुछ आदमी किसान भाई प्रयोग करते हैं तो वो भी प्रयोग कर सकते हैं। और खेत की जुताई पहले करवा ले हरो रोटावेटर से और दो तीन जुताई जैसे ही करवा दीजिएगा और उसमें एक ट्रॉली गोबर की खाद दे सकते हैं। अगर आप गेहूँ में दिए होंगे या सरसों में दिए होंगे तो कोई ज़रूरत उतना नहीं रहता है, उसी पे लोग काम चला देते हैं। और आप ये काम कीजिएगा, उसमें दो या एक के जी के हिसाब से आप प्रति किलो के हिसाब से आप ये दे दीजिएगा। उसमें आपको खाद का ज़रूरत होगा जो कि एन पी के होता है। नाइट्रोजन एक के जी दीजिए तो दो के जी नाइट्रोजन दीजिए, एक के जी पोटास दीजिए और एक के जी डी ए पी दीजिए। देखिए उसके बाद ये तीनों मिला के अपना खेत में छिड़क दीजिए। और माइक्रो न्यूट्रिएंट अगर आपके पास है वो कोई भी कंपनी का तो वो भी दे सकते हैं। और वो मतलब एक के जी एक एकड़ के लिए बहुत ज़्यादा हो जाता है, आधा के जी या साढ़े सात सौ दे सकते हैं माइक्रो न्यूट्रिएंट। इतना ही देखिए आप जुताई करवाइए और उसमें बीज आप छिड़क दीजिए कोई भी अच्छा सा बीज लेके, और देखिए आपका उत्पादन ज़रूर होगा और ज़्यादा से ज़्यादा उत्पादन होगा। पचपन दिन में ये फूल धरना स्टार्ट होगा। उसके बाद हाँ, उसके दस बीस दिन बाद एक तोड़ाई करवा सकते हैं और फिर उसके बाद दो फिर दस बीस दिन बाद देखिएगा तो एक तोड़ाई करके जोत लोग जुताई कर देते हैं। कुछ किसान भाई इंटरक्रॉपिंग भी करते हैं, उसमें तिल लगा देते हैं। कुछ किसान भाई ढैंचा लगा देते हैं, कुछ किसान भाई कोई चारा लगा देते हैं, जैसे सूडान हो गया और जैसे उसमें हो गया जौ, ये सब लगाते हैं। आप जो भी लगाना चाहते हैं तो वो लगा दीजिए इंटरक्रॉपिंग में। धन्यवाद इतना देर वीडियो देखने के लिए। मेरे वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर करें।